उतरप्रदेश में 2,44,565 राज्जी कर्मचारियों का वेतन रोग दिया गया है योगी सरकार का ये बहुत बड़ा फैसला नवस्कार मैं हूँ रिनो यादवर आप देख रहे हैं न्यूस दिटीन का डिजिटल प्लेटफॉर्म दरअसल योगी सरकार ने पहले ही सपस्ट कर दिया था कि जितने भी राज्जी कर्मचारी हैं उन सभी को अपनी संपत्ती का ब्योरा मानव संपदा पोटल में देना होगा अप्लोट करना होगा 31 अगस्त तक सभी को अप्लोट कर देना था पूरी जानकारी जितने भी संपत्ती उनके पास है चल अचल संपत्ती लेकिन इस संपत्ती का ब्योरा जिन जिन राज्जी कर्मचारी ने नहीं दिया है उन सभी की जो तनखवा है वो रोग दी गई है सभी को लगा सभी ने इस आदेश को हलके मिलिया है लेकिन जिनका वेतन अब नहीं पहुंचा है उनके लिए बहुत बड़ा जटका लग चुका है अब आपको ये बता दें कि 71 फीसदी ऐसे कर्मचारी हैं जिनोंने ये जानकारी अप्लोड की है और इसमें कौन-कौन से अधिकारी किस-किस श्रेडी में है वो भी बता दें दरसल IES, IPS, PPS, PCS अफसरों की तरच पर राज्जी कर्मचारियों को भी ऑनलाइन संपत्यों का ब्योरा देना अनिवारे किया गया था, हाला कि शिक्षक, निगम कर्मचारी, स्वायस, साशी, संस्थाओं के कर्मचारियों के इसमें शामिल नहीं किया गया था, लेकिन ही कहा गया था कि सभी को अपनी संपत्ती की पूरी जानकारी पोर्टल में देनी होगी, अब 17 गोस् तक्रीमां 2,44,000 से जादा ऐसे राज्य कर्मचारी हैं, जिन्हों ने अपनी संपत्ती का ब्योरा नहीं दिया, और अब उनके अकाउंट में दनख्वा नहीं पहुंची, और अब खोड मच गई है, क्योंकि अब कुछ समय भी बढ़ा दिया गया है, पहले 30 अगस्ते तक य राज्य कर्मचारीों के लिए जो कि अपनी संपत्ती का ब्योरा दे सकते हैं, और उनकी जो सैलरी है वो एकाउंट में आ जाएगी, अब ये भी बना दें कि 31 अगस्त तक संपत्ती का ब्योरा देने वालों को ही अगस्त महा का वेतन दिया गया है, ये पहले ही कह दिया गया चल अचल संपत्ती दोनों का ही ब्योरा देना था, और करीब धाई लाख ऐसे कर्मचारी हैं, जिनोंने जानकारी अप्लोड नहीं की अपनी संपत्ती की और उनका तंखवा उनकी अकाउंट में नहीं पहुंची है, अब इन विभागों, किन-किन विभागों में कर्मचार शिक्षा विभाग, उच्चे सिक्षवा, चिकत्सा, स्वास्त और द्योगिक, विकास और राज्यस वे विभाग शामिल है, जबकि टेक्स्टाइल, सानिक कल्याण, उज्जा, खेल, क्रिश्यों और महिला कल्याण विभाग की कर्मिचारियों ने अपनी संपत्ती का ब्यो जानकारी नहीं दी है, अब इस तरीके से तक्रिबान 2,44,565 कर्मिचारी है, जिने एक महिने का और वक्त दिया गया है, और इस एक महिने के समय में वो अपनी संपत्ती के जानकारी दे सकते हैं, और उनकी तंखवा उनकी अकाउंट में आ जाएगी, लेकिन योगी सरकार न इलापर वाही बढ़ती है, उनके खिलाफ एक्शन लिया गया, उनकी संपत्ती की जानकारी नहीं मिलने पर उनकी तंखवा उनके अकाउंट में नहीं पहुंची है, और ये बहुत बड़ा जटका भी कह सकते हैं, लेकिन अब ये समझना होगा कि अगर कोई आदेश आता है मुख्य सचीव की तरफ से कोई नरदेश आते हैं, तो उसका पालन करना बहुती अनिवार है सभी राजी करमचारियों के लिए, वरना एक बार फिर आपको बड़ा जटका लग सकता है, एक महने की तितियों और बढ़ा दी गई है, तब तक आप अपनी संपत्ती का ब्योर अगले महने की सेलवी के साथ, तो आप जल से जल अपने संपत्ती का ब्योरा तुरंट अभी अप्लोड करनें, बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए, न्यूज एथी नेटवर्क, नमस्कार